नमस्कार दोस्तों, क्या ऐसे सेब हमारे गार्डन में भी लग सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आज हम जानेंगे कि क्या इस तरह के लाल सेब हमारे यहाँ भी लग सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस पेड़ में बड़ी ही खूबसूरत फल जो है इसमें सेब के लगे हुए हैं। तो आखिर ये कौन सी वैरायटी है जो हमारे यहाँ भी बड़ी ही आसानी से कश्मीर के अलावा अन्य जगहों पे भी निकल रही है और इस कदर ये लाल सेब निकले हुए हैं जिन्हें देखकर बरबस हर किसी का मन आकर्षित हो जा, हो जाएगा। तो आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि आखिर वो कौन सी वैरायटी है सेब की जो हमारे यहाँ बड़ी ही आसानी से लग सकती है। कि जैसा आप देख रहे हैं कि इसमें भी बड़े ही अच्छे क्वालिटी के सेब लगे हुए हैं, तो आखिर ये कैसे संभव हुआ? तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आखिर वो कौन सी वैरायटी है सेब की जिसे हम अपने यहाँ लगाएंगे। तो हमारे यहाँ भी इसी तरह छत पे देखिए, ये यूपी का एक ज़िला है मिर्ज़ापुर, वहाँ पर ये ऐसे लगे हुए हैं। तो वाकई में ऐसे सेब यहाँ लग सकते हैं या ऐसा संभव हो सकता है? तो आज हम वीडियो में इसी बात को जानेंगे। तो चलिए देर न करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ये कम होना चाहिए। और दूसरी बात, आप इसमें किसी भी केमिकल फर्टिलाइज़र का उपयोग नहीं करेंगे, सभी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, ऑर्गेनिक मैन्यूर का ही उपयोग करेंगे तो आपके यहाँ पौधे में फल ज़रूर लगेंगे। लेकिन अब बात आती है कि कश्मीर हिमाचल वाला टेम्परेचर यहाँ कैसे मेंटेन होगा? जी हाँ दोस्तों, हो सकता है, क्योंकि आज ऐसी नई नई वैरायटी भी मार्केट में आ गई है जिससे आप अपने यहाँ उत्तर प्रदेश में भी 48 से 50 डिग्री सेल्सियस में भी सर्वाइव कर जाते हैं। यदि आप भी अपने यहाँ सेब की ये वैरायटी लगाना चाहते हैं तो यूपी में आप गाजीपुर में भी लोग इसकी खेती कर रहे हैं इस वैरायटी की, तो आप अपने यहाँ इस वैरायटी को मंगा सकते हैं। और नहीं तो हिमाचल में एक शर्मा नर्सरी है, आप वहाँ से इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। 130 से 150 के बीच में ये पौधा पड़ेगा, जो आपके यूपी के एटमॉस्फेयर के लिए काफ़ी अच्छा भी होगा और उसमें आपका पौधा सर्वाइव भी कर जाएगा और अच्छी फ्रूटिंग भी देगा। तो आप इस वैरायटी को हिमाचल प्रदेश की शर्मा नर्सरी से ऑनलाइन मंगा सकते हैं, क्योंकि आपके यूपी में जितने भी लोगों ने अपने यहाँ खेतों में भी यदि सेब की वैरायटी लगाई है तो वो भी जो है हिमाचल से ही मंगा करके उन्होंने लगाया हुआ है। जो हमने जागरूक करने के लिए बनाई है कि आप जैसा देख रहे हैं कि आप यहाँ ऐसे ही काफ़ी लोग जो है पौधे में सेब फला हुआ दिखा करके आपको बताएंगे कि ये वैरायटी है, बहुत ही बढ़िया सेब लगा हुआ है। जी नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। उस सेब की वैरायटी अलग है, उसकी क्वालिटी अलग है। तो ये जो आप पौधा देख रहे हैं ये एक नींबू का पौधा है, उसमें हमने भी जैसे उन लोगों ने लगा करके आपको वीडियो दिखाया होगा, उसी तरह हमने भी इसको लगा करके दिखा दिया कि देखिए ऐसे इसमें लाल लाल सेब फलेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, आप भी होशियार हो जाइए, सही वैरायटी आप ले आएंगे हिमाचल की नर्सरी से, हिमाचल से, तो वहाँ पे भी ऐसी वैरायटी है जो आपके यहाँ गार्डन में या गमलों में काफ़ी अच्छी तरीके से सर्वाइव कर जाएगी। ये फेक वीडियो है, इसको हमने इसीलिए बनाया कि ताकि आप लोग जागरूक रहें, किसी छलावे में ना आवें। इस तरह के काफ़ी फलों के वीडियो भी आप देखते होंगे कि छतों पर लगे हुए हैं, निकले हुए हैं, जबकि ऐसा होता नहीं है, क्योंकि उनका टेम्परेचर और यहाँ के टेम्परेचर में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। कुछ ही वैरायटी ऐसी होती हैं जो आपके यहाँ फल दे सकते हैं, तो आप सही वैरायटी का जब चयन करेंगे तभी आपके यहाँ फल होगा। ये भी देख, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसको हमने लगा करके बनाया हुआ था, देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो ये वीडियो आपकी जागरूकता के लिए है। धन्यवाद। सजग रहिए, जागरूक रहिए, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते रहिए।